गुड मॉर्निंग फिफ्थ क्लास बेटा, हम लोगों ने Maths में chapter number eleven time read कर लिया था। तो इसके बारे में मैंने आपको बता दिया था कि क्लॉक को कैसे हम लोग कितने पार्ट्स में डिवाइडेड होता है, कौन से हैंड को क्या बोला जाता है, जैसे ये आर हैंड होता है, ये मिनट हैंड होता है, ये सेकेंड हैंड होता है, ये जो पर ये जो डिवाइडेशन है ये फाइव फाइव मिनट्स का होता है, इसलिए टोटल वन आवर में सिक्सटी मिनट्स होते हैं ना। ये वन से लेकर ट्वेल्व पार्ट्स में डिवाइड रहता है तो ये सारी चीज़ें तो आप लोगों को पता भी है और हम लोग ऑलरेडी डिस्कस भी कर चुके हैं। तो अभी इस वीडियो में हम लोग ये डिस्कस नहीं करेंगे, अभी इस वीडियो में मैं आपको एक्सरसाइज इलेवन पॉइंट वन और 11.2 समझा दूँगी। तो देखो 11.1 में हमसे फर्स्ट क्वेश्चन पूछा है convert hour into minutes in the following question. In questions में हमें क्या करना है, आर को मिनट्स में चेंज करना है, ठीक है। तो आर को मिनट में चेंज करने के लिए हम क्या करते हैं, हमने लाइव क्लास के टाइम पे पढ़ा था कि हम मल्टीप्लाई करते हैं 60 से। अगर मिनट को सेकंड में चेंज करना है तो भी हम मल्टीप्लाई करेंगे 60 से, लेकिन आर को अगर डायरेक्ट हमें सेकंड में चेंज करना है तब हम क्या करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे 3600 से, ठीक है। तो ये हमने पढ़ा था। अब एक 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 क्वेश्चन हम देखेंगे तो उसके अकॉर्डिंग आप समझ जाएँगे। देखो फर्स्ट क्वेश्चन हमारा है, यहाँ पर मैंने रफ वर्क किया है, ठीक है। रफ मैं आप लोग को इसलिए करके दिखाई हूँ ताकि अगर आपको सॉल्व करने में कोई भी इशू हो तो आप यहाँ से पता लगा सको कि मैम ने कैसे किया है। तो देखो one one by four hour को हम मिनट में चेंज करेंगे। तो इसको मिनट में चेंज करने के लिए हम क्या करेंगे, मैंने कहा था पहले आपको ये फ्रैक्शन को सॉल्व करना होगा। हमने कहा देखा था कि नीचे को मल्टीप्लाई करते हैं, ऊपर वाले को प्लस कर देते हैं। तो four multiply by one four plus one five, तो आंसर होगा फाइव बाई फोर। तो ये तो हमने फ्रैक्शन को सॉल्व किया। अब क्योंकि हमें आर को मिनट में चेंज करना है तो हमें मल्टीप्लाई करना पड़ेगा किससे, सिक्सटी से। तो फाइव बाई फोर को सिक्सटी से मल्टीप्लाई करेंगे। सबसे पहले फोर से सिक्सटी को डिवाइड कर देंगे तो आंसर आएगा फिफ्टीन। तो अब ऊपर बचा फाइव और फिफ्टीन, फिफ्टीन फाइव ज़ा सेवेंटी फाइव, तो सेवेंटी फाइव मिनट हमारा आंसर हो गया है ना। ये जो नीचे होता है ना उससे ऊपर वाले को डिवाइड करते हैं हम, फिर जो आंसर आता है तो उनको फिर आपस में मल्टीप्लाई करके आंसर लिख देते हैं। जैसे यहाँ देखो two one by two hour को मिनट्स में चेंज करना था, पहले फ्रैक्शन को सॉल्व करेंगे, टू वन बाई टू क्या बन जाएगा, फाइव बाई टू बन जाएगा। कैसे, नीचे वाले को मल्टीप्लाई करो, टू टू ज़ा फोर और ऊपर वाले को प्लस कर दो, फोर प्लस वन फाइव, तो ये हो गया फाइव बाई टू। अब क्योंकि आर को मिनट में चेंज करना है इसलिए मल्टीप्लाई कर देंगे सिक्सटी से। अब क्या करेंगे, टू से पहले सिक्सटी को डिवाइड करेंगे, तो हमने टू से सिक्सटी को डिवाइड किया तो आंसर कितना आया, थर्टी। तो यहाँ थर्टी हो गया, फाइव पहले से था तो थर्टी इंटू फाइव कितना हो जाएगा, मल्टीप्लाई करके देखोगे तो वन फिफ्टी मिनट्स आंसर आ गया। मल्टीप्लाई क्यों कर रहे हैं सिक्सटी से, क्योंकि हम लोगों को आर को मिनट में चेंज करना है और आर को मिनट में चेंज करने के लिए सिक्सटी से मल्टीप्लाई करना होता है, ठीक है।
ऐसे ही वाला क्वेश्चन देखो, five three by four hour को मिनट में हमें चेंज करना था। पहले हम फ्रैक्शन को सॉल्व करेंगे, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, ट्वेंटी प्लस थ्री ट्वेंटी थ्री, तो twenty three by four into sixty, क्योंकि मिनट में बदलना है हमें। फिर पहले फोर को सिक्सटी से डिवाइड करेंगे तो आंसर आएगा फिफ्टीन, फिर ट्वेंटी थ्री और फिफ्टीन को मल्टीप्लाई कर देंगे तो आंसर आ जाएगा थ्री हंड्रेड एंड फोर्टी फाइव। ठीक है, खुद से भी सॉल्व करके देखना, ये नहीं कि बस यहाँ से कॉपी करके लिख लिया, खुद से सॉल्व करके देखोगे तो चीज़ें ज़्यादा अच्छी तरह समझ में आएंगी। इसी तरह हम आगे भी क्वेश्चन कर लेंगे। फिर देखो, हम यहाँ तक तो क्वेश्चन सेम है। अब यहाँ सेवेंथ में क्या हमें पूछा गया है, फोर नाइन्टी मिनट्स को आवर में बदलो। अभी तक हम आवर को मिनट्स में चेंज कर रहे थे, तब हम सिक्सटी से मल्टीप्लाई कर रहे थे, लेकिन अब मिनट्स को हमें आवर में चेंज करना है। तब क्या करेंगे, अब हम डिवाइड कर देंगे किससे, सिक्सटी से। तो मैंने यहाँ लिख भी दिया है, to convert minutes into hour we divide by sixty. जब मिनट को आवर में चेंज करते हैं तो सिक्सटी से डिवाइड कर देते हैं। ठीक है, तो देखो फोर नाइन्टी मिनट्स को सिक्सटी से डिवाइड किया, आंसर आ गया eight one by six hours. ठीक है, फिर eight one by six hours कैसे आए ये भी देख लो। जीरो से हमने जीरो कट कर दिया, फिर सिक्स को फोर्टी नाइन से डिवाइड करना था, तो सिक्स से फोर्टी नाइन को डिवाइड किया, सिक्स एट ज़ा फोर्टी एट, नाइन में से एट गया तो वन। तो मैंने आपको बताया था जो डिनोमिनेटर में जो ये जो रिमाइंडर होता है ये ऊपर न्यूमरेटर में चला जाता है और ये जो डिविजर होता है ये नीचे डिनोमिनेटर में आ जाता है। ठीक है, ये हम लोग ये भी डिस्कस कर चुके हैं। ठीक है, फिर देखो 280 मिनट्स को आवर में चेंज करना है, अगेन 280 को डिवाइड करेंगे 60 से। डिवाइड क्यों किया 60 से, क्योंकि अब हम मिनट्स को आवर में चेंज कर रहे हैं। जब मिनट्स को आवर में चेंज करेंगे तो डिवाइड करेंगे 60 से, जब आवर को मिनट्स में चेंज करेंगे तब मल्टीप्लाई करेंगे 60 से। ठीक है, तो यहाँ हमने डिवाइड किया, हमारा आंसर आया फोर फोर बाई सिक्स। या फिर आप इसको भी काट सकते हो क्योंकि फोर और सिक्स आपस में कट सकते हैं, तो इसको भी काट दो तो आंसर आ जाएगा फोर टू बाई थ्री। आप four four by six answer लिखोगे तो भी करेक्ट है, four two by three answer लिखोगे तो भी करेक्ट है। ठीक है, तो ये हो गया। इस तरह हम 11.1 के आगे के क्वेश्चन में सॉल्व कर देंगे। आगे भी हमें मिनट्स को आवर में चेंज करना है, तो ध्यान रखना मिनट्स को आवर में चेंज करने के लिए डिवाइड करते हैं सिक्सटी से। फिर बात आती है एक्सरसाइज 11.2 की, और इसमें हमें क्या कहा गया है, convert the following time units, minute को सेकेंड में चेंज करो। अब हमें मिनट को सेकेंड में चेंज करना है, तो हम क्या करेंगे, मिनट को सेकेंड में चेंज करने के लिए मल्टीप्लाई कर देंगे सिक्सटी से। तो ये देखो ट्वेंटी मिनट्स को सेकेंड में चेंज करने के लिए हमने ट्वेंटी को सिक्सटी से मल्टीप्लाई कर दिया, तो ट्वेल्व हंड्रेड हमारा आंसर आ गया, वन थाउजेंड टू हंड्रेड seconds हमारा आंसर आ गया। अगेन इसमें भी हमने मिनट को सेकंड में चेंज किया, मिनट को सेकंड में चेंज करने के लिए सिक्सटी से मल्टीप्लाई करते हैं। अगर फ्रैक्शन में है तो पहले फ्रैक्शन को सॉल्व करते हैं, ये हमने फ्रैक्शन सॉल्व किया, सिक्सटी से मल्टीप्लाई किया, आंसर आ गया हमारा three hundred and ninety second answer. ठीक है, फिर देखो यहाँ पर भी हमें मिनट्स को सेकंड में चेंज करना था, तो हमने पहले फ्रैक्शन को सॉल्व किया, ट्वेल्व फोर ज़ा सिक्सटी, सिक्सटी प्लस वन सिक्सटी वन, तो sixty one by four into sixty into sixty क्यों, क्योंकि सेकेंड में चेंज करना है।
पहले फोर को सिक्सटी से डिवाइड कर देंगे तो फिफ्टीन आएगा। सिक्सटी वन यहाँ पहले से था, अब इन दोनों को आपस में मल्टीप्लाई कर दो क्योंकि मल्टीप्लाई का साइन है। सिक्सटी वन को फिफ्टीन से मल्टीप्लाई किया तो nine hundred and fifteen second answer आ गया हमारा। ठीक है, ऐसे ही फोर्थ क्वेश्चन भी कर लेंगे हम। फोर्थ क्वेश्चन में क्या है, फोर्थ क्वेश्चन में कहा है कि फोर आवर को सेकेंड में चेंज करो। आवर को सेकेंड में चेंज करना है तो हमने क्या पढ़ा था, जब आवर को डायरेक्टली सेकेंड में बदलना होता है तो हम क्या करते हैं, मल्टीप्लाई करते हैं थ्री थाउजेंड सिक्स हंड्रेड से। इसलिए हमने यहाँ पर थ्री थाउजेंड सिक्स हंड्रेड से मल्टीप्लाई किया तो हमारा आंसर आ गया four fourteen thousand four hundred seconds. फिर यहाँ भी हमें आवर को सेकेंड में चेंज करना था, फ्रैक्शन में है तो पहले फ्रैक्शन को सॉल्व करेंगे। हमने फ्रैक्शन सॉल्व किया, फोर टू ज़ा eight, eight plus three eleven, eleven by four आ गया। अब थर्टी सिक्स हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे, क्यों? क्योंकि हमें सेकेंड में बदलना है आवर को, तो हमने मल्टीप्लाई किया, पहले फोर से थ्री सिक्स जीरो जीरो को सॉल्व कर देंगे डिवाइड करके, फिर आएगा नाइन हंड्रेड, नाइन हंड्रेड को इलेवन से मल्टीप्लाई कर देंगे तो आंसर आ जाएगा nine thousand nine hundred second. ठीक है, ऐसे ही हम लोग इसको भी आवर को सेकेंड में चेंज कर लेंगे। तो ये क्वेश्चन हुआ। फिर आपसे सेवेंथ क्वेश्चन आपको क्या कहा गया है कि two nine five zero zero second को आवर में चेंज करो। अब सेकेंड को आवर में चेंज कर रहे हैं, है ना। जब आवर को सेकंड में करते थे तब मल्टीप्लाई करते थे थ्री थाउजेंड सिक्स हंड्रेड से, अब सेकंड को आवर में करना है तो थ्री थाउजेंड सिक्स हंड्रेड से डिवाइड करेंगे। तो ये हमने डिवाइड किया, जीरो से जीरो कट कर दिया और थर्टी सिक्स से जीरो से जीरो कट हो गया, अब क्या बचा two ninety five by thirty six. तो थर्टी सिक्स से टू नाइन्टी फाइव को डिवाइड करेंगे तो आंसर आ जाएगा eight seven by thirty six. ठीक है, एट तो ये, फिर ये सेवन ऊपर जाएगा, थर्टी सिक्स नीचे आ जाता है। ठीक है, ऐसे ही इसको सॉल्व करेंगे, जीरो से जीरो कट कर दिया, थर्टी सिक्स और ऊपर है टू हंड्रेड सिक्सटी टू, तो थर्टी सिक्स से टू हंड्रेड एंड सिक्सटी टू को सॉल्व करेंगे तो आंसर आ जाएगा seven ten by thirty six. अब हम चाहें तो seven ten by thirty six को और सॉल्व कर सकते हैं क्योंकि ये कट सकते हैं, तो seven five by eighteen answer आ जाएगा हमारा। ऐसे ही one two five five second को मिनट में बदलना है तो सेकेंड को मिनट में बदलने के लिए किससे करेंगे, जब मिनट को सेकंड में करते हैं तब क्या करते हैं, सिक्सटी से मल्टीप्लाई करते हैं। अब सेकंड को मिनट में करना है तो सिक्सटी से डिवाइड करेंगे, तो जब हम वन टू फाइव फाइव को सिक्सटी से डिवाइड करेंगे तो आंसर आ जाएगा ट्वेंटी इलेवन बाई ट्वेल्व। ठीक है, ऐसे ही देखो टेंथ क्वेश्चन है, two four seven eight second को मिनट में चेंज करना है तो सेकंड को मिनट में चेंज करने के लिए डिवाइड कर दिया सिक्सटी से, तो जब हमने यहाँ पर डिवाइड किया तो हमारा आंसर आया forty one three by ten minutes answer. ठीक है, तो ये हुआ हमारा eleven point one and eleven point two. I hope आपको समझ में आ गया होगा। अगर कोई भी स्टूडेंट ऐसा है जिसको समझ में नहीं आया हो तो जब हम Maths की लाइव क्लास लेंगे, जब हम लोग आगे का पढ़ेंगे, तो उससे पहले ही आप मुझसे पूछ लेना कि मैम इस एक्सरसाइज का ये क्वेश्चन नहीं आया है, तो मैं आपको समझा दूंगी। ठीक है, टिल then आप लोग अपना एक्सरसाइज 11.1 और 11.2 कंप्लीट कर लो। मिलेंगे अपने नेक्स्ट क्लास में। Bye, take care.